नमस्कार दोस्तों रोज़ना राजशी फल दखने के लिए जाओं को सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश कर दें तागे दोस्तों आपकी राज़ते से जूड़ी सभी जानकारियों सबसे पहले आप तक पहुंच शुकी और आप उन्हें देखकर अपने जी सब्सक्राइब कर दोस्तों इसे के शाथ बात करते हैं गराओं के सिधी के अची होंगी क्या क्या योग बनेंगी और इन्हें शबीक आश्र आपकी राशी पर क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर आपको सावधने ना होगा और आखिर कौन को श्रीकारी आपके लिए ब कर दोस्वन दोसॉं बात करते हैं 20 दिन शनी वार का दर्रहेगा क्रिश्मपाज के महाश्याते दी रहेगी और दोस्वन दिन अनुराधा नाम का नच्छत रहेगा वह दोसों दिन योग की बात करें तो शुकर्मान आपका शुबयोग शुबा के 8 बचकर 40 मिर्ट रहेगा उसके उपरांद द्रीती नामा शुबयोग प्रारम हो जाएंगे वे दोस्तों इसके उपरांद इस दिन रहू कल के शमय की बात करें अर्थात अशुब शमय की दोस्तों ध्यान रहे आप रहू कल के शमय में कोई भी शुबा और महत्मुन कारें को भूल से भी ना करें तो दोस्तों ये शमय रहेगा शुबा के 9 बचकर 36 मिर्ट लेकर शुबा के 10 बचकर शंतार मिर्ट तक और दोस्तों शैद्रमाई दिन प्रिश्चिक राश्वी पर शंचाल करेंगे दोस्तों किसी को प्रेम देना सबसे बड़ा उपहर है और किसी का प्रेम पाना सबसे बड़ा सम्मान है प्यार एक ऐसी चीज है जो इंसान को गिरने नहीं देती और नफरत एक ऐसी चीज है जो इंसान को उठने नहीं देती किसी से प्रेम करने की कोई वज़ा नहीं होती प्रेम तो सिर्फ फ्रेम है यदि वज़ा है तो वो प्रेम नहीं पसंद है दोस्तों प्यार कोई चीज नहीं जिसे मेहनत से हासल किया जाए प्यार कोई मुकदर नहीं जिसे तकदीर पर छोड़ा जाए प्यार एक यकिन है भरोसा है लेकिन यह इतना आशान नहीं कि किसी से भी किया जाए नफरतों को जलाओ तो महपत की रोशनी होगी वरना इंसान जब भी जले हैं खाक ही हुए है जिन्दगी में दो लोग बहुत तकलिफ देते हैं एक वो जिसे प्यार नो हो और उसके साथ रहना पड़े दूसरा वो जिससे हद से भी ज़्यादा प्यार हो और उसके बिना रहना पड़े तो चली इससे की साथ बात करते हैं आज की राशिफल की देनी राशिफल दोस्तों यश में गरह स्तितिया अनुकुल है आप उने कारियों को बहत्रिन तरीके से प्रारूप देने में सक्चम रहेंगे किसी नज़िती की व्यक्ति से मुलाकात होगी और महत्पुन मुद्दे पर भी यश में विचार बिमस होने वाले हैं दोस्तों धार्मिक शिफ्वा शमंदी कारियों में उचित आपका शमय व्यक्तित होगा इसको प्रांदि यह शमय अगर आपकी शाहधने को लेकर बात करें तो या शमय किसी भी सरकारी कारी को लप्रवाई की वज़ाशी अधुरार ना छोड़े क्योंकि दोस्तों किसे तरह की पैनल्टी लग सकती है पैत्रिक शमंदी मामले अभी और अधिक उलजने की अशंका लग रही है इसके पांद दोस्तों या शमय बताते हैं कि आपके लेगा दोस्तों अपनी भावनों को योग तरिकेशी परकट करने की वज़ए शमय आपको पीरिवक्ति के साथ आपके शमंद भी बहुत मजबुत रहेंगे इसको प्रांद दोस्तों आपको बदा दें या शमय आपके लिए शमय होगे दोस्तों याश्मय भागी और परस् चमरेंगे इसको प्रांदी दोस्तों प्रवप्री शमंदी खरीड़ी के कारियों में भी बहुत अधिक शाधनी रखने के जरत होंगी क्योंकि दोस्तों अभी इनकारइयों के लिए जो समय है जो प्रस्यति है अनुकुल नहीं है दोस्तों अनामर्शक खर्चे भी आपके शामने यस में आ सकते हैं अगर विदेश मंदी कोई योजना बन रही है तो दोस्तों इन्हें अभी अस्तगीति रखना आपके लिए उचित होंगे शुप्रान दोस्तों आपके लिए शमय होंगे आपको बदा दें कि आपके कठी चर्चा ना करें क्योंकि दोस्तों लोगों के शाथ चर्चा करके केवल आपके नकारतमकता ही बढ़ेगी और आपको लोग सिर्फ चिड़ाएंगे लोग आपकी यस में शाथ नहीं देंगे तो दोस्तों यस में उनसे इन बातों का शेयर करने से बचें इस्पान दोस्तों कापे हद तक बहतर रहने वाली है शादी दोस्तों दो पर बात जो प्रस्तितियां होंगी आपके लिए कुछ प्रतिकुल वातारण भी बना सकती है जिन कारण शेकोई मुशिबत जो है आपके शामने खड़ी उर शकती है और दोस्तों आपको दादें कि काम के दवाब के चल और भईश में आपके उजवला सपनों को आप शकार कर सकती है इसको प्राण दोस्तों यश्में आपके शुमें होंगे आपको बता दें कि दिन की शुरुआत आपके लिए थोड़ा सा चिंता और तनाव का परभाव बनाएगा क्योंके दोस्तों आपको लग रहा है कि हम भईश में कौन से कारे बुद दोस्तों आपको अकार्यों के प्रतिक एपने ध्यान को केंदरत रखें को भईश में अच्छा शुबलता भी यह चुमें प्रापत होने वाले है इसको प्रांदी दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होंगे आपको बता दें कि आचाना कि किसी महत्पून वेक्ति से मुलाकात भी आपके होगी तथा उनके मार्दशन से कई मुश्कुलों का भी निवारन होगा दोस्तों रूची पुर्ण तो था ग्यान वर्टक शाहित को पढ़ने में भी शमय आपका वईतित होगा पुराने मित्रों के शाथ भी मेल जोन खुश्णमा यादों को ताजा करने वाले हैं इसके पुरान दोस्तों याश्मय किसी निकट समंदी के शाथ जो उसका स्वास है उनके स्वास को लेकर उदास आपका मन थोड़ा सा रह सकता है दिखावे के चकर में दोस्तों कर्ज लेने से बचें क्योंकि दोस्तों अगर आप उनको दिखावे के चकर में कोई रुपिया पिशा देते हैं तो दोस्तों आपको अपनी बजट का विएश में ध्यान रखना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर आपके उपर कर्ज का पोज बढ़ेगा तो भवश को लेकर आपकी जो इस्ततियां है गड़बर होंगी और आपके आर्थिक देश्तिती और भी तंधी कोर जाएंगी तो दोस्तों इनसे बचें और दिखावे की प्रविड़ति श्यास में दूर रहे दोस्तों आपको बता दें कि बच्चों की पढ़ाई के प्रति लपरवाय रहेंगी और इसलिए दोस्तों उन पर ध्यान देन आपका आवश होगा तो उन पर भी यश्मे ज्यान दरूर देए, दोस्तों की पेशी मित्र द्वारा आपको मारदस्ण यश्मे मिल सकता है जिसके वज़े से आप से जुड़ी बातों को देखने का नया नजरिया भी आपको प्राप्त होगा अध्यात्म में आप जोए आपकी खास सुर्यास में रूची रहने वाली है तो इसलों अध्यात्मिक छेत्रों में भी आगे बढ़ने के लिए जो समय होंगे आपके जो प्रतन होंगे यश में सबलता प्राप्त करेगी इसको बनां दोस्वों अगर आपके केरियर को लगर बात करें तो दोस्तों आपके वाशाय के लिए जिओ समय होंगे केरियर से जुड़े समस्याएं काभी हट थक यश में खत्म हो सकती है आप अपनी वयवार को शल्दा से नकात्मक प्रिस्तितियां पर वियश में काबू पालेंगे दोस्तों आपको बदा दें कि यश में नोकरी पेशा टार्गेट पूरा ना होने के वज़शे बहुत वर पेर अधिकारियों की वज़वे डांट फरकाट सुनने भी पड़ सकती है इसको परांध दोस्तों यश में आपके केरेर के लिए जिसमे होंगे आपके वायोशाय के लिए जिसमे होंगे आपको बता दें कि कारेशित में कुछ खास लोगों के साथ फायदमन मेंटिंग भी हो शकती है जिसे आपको बड़े ओडर भी यश में प्राप्त होंगे प्रांध दोस्तों काम को शमय पर पूरा करना आपके काबलियत पर निर्वर करता है इसको प्रांध दोस्तों यश में काम पर अपना ध्यान को केंदेद रखे शरकारी शुवारत वेक्तियों पर भी कोई महत्पुन जिम्मेदारी यश में आज सकती है लेकिं दोस्तों इन जिम्यतारियों को आप यहश में निवा भी पाएंगे और अच्छी सफलता को भी यहश में आप अर्जित कर पाएंगे इसको प्राहतों से यहश में आपको बता दें आपके केरेश के लिए यह समय होंगे दोस्तों आयात निर्याश्मंदी कार्योंग में किशी तरह का नुक्षान होने की व्याशनका बन रही है यश्में उचित सावधानी बरतना आपके लिए आफशो होंगे इसे दोस्तों अपने किशी भी कारे में घर की अनुभवी वापिर वरिष वेक्तियों की सला अवशलें उनकी सला आपके लिए यश्मे फायदमन साबित होने वाली है इसको प्राहत दोस्तों यश्में आपके केरेर के लिए जिसमे होंगे आपको बता दें कि वह वेफशाई में आपके दोरा किये गए नए परियोग जो आपके फायदमन साबित होंगे आपको जो है अपने काम के प्रती मेहनत के बहतरी रिजल्ड वेक्तियों मिलने वाले है नोकरी पेशा जो भी लोग है अपने जो है अप्शियल दास्तावेजों को बहुत अधिक शमाल कर रखें यह आपके भुष के लिए और आपके केरेर के लिए बहुत ही महत पुर होंगे इसकी पुरांथ दोस्तों यहस्त मेंखर आपके लिए लव लाइप के लिए बहुत ही सुकुन दायक रहेगा तो दोस्तों इन बात का भी आप धियान में रखें प्रद्व किशी मित्र की वज़े से घर में कुछ नकार्तम वातारण भी बन सकता है तो दोस्तों इन बात का भी आप ध्यान में रखें इसको प्राण दोस्तों यह जो समय होंगे आपके लव लाइप के लिए आपको बता दें कि घर में उचित शमय ना दे पाना इनकी पारिवन के लिए समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि यह जो में बच्चों के किसी समस्या को लेकर चींता रहे सकती है बैतर होगा कि आप सी सुल बज़र समस्या का हल निकाले इसको प्रादों से यह मगर आपकी स्वास्त यानिश सहत को लिए बात करें तो दोस्तों बाता दें आपके स्वास के लिए जो भी लोग है उपनी जान वर कर वायां में भी एपने दीर्या को शामिल करें यह आपके स्वास के के लिए जो समयोंगे आपको बता दें कि शाम तक श्वास्त उत्तम होगा प्रंतु अपने दिंचरिया को वैस्तित रखना आपके लिए आवश्व होंगे तो दोस्तों जरूर इन पर ध्यान दें इसको प्रांदों दोस्तों इसमें आपको बता दें कि अपना एमिनों कि लिएगल आपको का वैस्तित थे एमिनों सि're इस्तिक कि अबधे बता दोस्त मुछ आवश्व होगा भास्तों सि है कि वैस्तित दोस्त। है कि श्यूर अभू अबवगल को रहाँ थें दोस्तित